किसी ने बहुत सही कहा है, सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो सूरज की तरह तपना भी पड़ेगा। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आ गया हूं AREA UNDER CURVE के एक बहुत शानदार सुपर डुपर short tricks लेकर। AREA UNDER CURVE यानी कि एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन भी जिसको हम लोग कहते हैं, डेफिनेट इंटीग्रेशन के बाद का टॉपिक है, क्लास ट्वेल्थ का टॉपिक है। एक ऐसा कॉन्सेप्ट मैं आज आपको बता रहा हूं, एक ऐसी शॉर्ट ट्रिक बताने वाला हूं जिसका क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में तो आता ही आता है, jee mains के एग्जाम में आता है, आईआईटी जेईई के एडवांस में आता है, एनडीए के एग्जाम में आता है, cuet के एग्जाम में आता है, टीजीटी का एक मैथ्स का पेपर होता है जिसमें भी इलेवन ट्वेल्थ का, बेसिकली ट्वेल्थ का सिलेबस जिसमें आता है, उस पेपर में आप लोगों को इसका क्वेश्चन हर हालत में मिलेगा। और जिस टाइप का क्वेश्चन आज मैं कराने जा रहा हूं उसी टाइप के क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी सबसे ज्यादा होती है। और ये भी मैं श्योरिटी दे रहा हूं, अगर आपने आज इस वीडियो को देख लिया तो वो क्वेश्चन आप सेकंड में सॉल्व कर देंगे, पेन भी उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जबकि AREA UNDER CURVE एक ऐसा टॉपिक है बेटा जिसके क्वेश्चन करने में बहुत टाइम लगता है। अगर हम बोर्ड में भी बात करते हैं तो बच्चों को हम लोग खुद बोलते हैं कि यार अगर ये ऑप्शन में निकल जाए ना क्वेश्चन, तो कोशिश करना ऑप्शन में आप इसको निकाल देना, इसकी जगह कोई दूसरे क्वेश्चन को ट्राई करना, क्योंकि इसमें जो फॉर्मूला लगते हैं वो बहुत टिपिकल टाइप के लगते हैं, कैलकुलेशन बहुत टिपिकल होती है, बहुत बार हमसे डायग्राम नहीं बनता, बहुत सारी चीजें मार्क्स के हिसाब से मैटर करती हैं। और वही बात हम जेईई में भी बोलते हैं सेम कि अगर क्वेश्चन टफ आ जाए तो उसको बाद में करना सबसे, अगर समय मिले तो। वह वही चीज एनडीए में और वही अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। बट आज मैं आपको सामने आ गया हूं इसका हवा, इसका डर पूरी तरह खत्म करने के लिए एक ऐसी शानदार short tricks मैं बताने जा रहा हूं। एक नहीं बल्कि दो तीन short tricks आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा जो आपको पूरी तरह हेल्प करेंगे और आपकी बल्ले बल्ले होने वाली है आज, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फटाफट से AREA UNDER CURVE। ये क्वेश्चन आप लोगों ने देखा होगा बेटा, एनसीईआरटी का एग्जांपल भी है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, एनडीए में आया हुआ है, jee mains में आया हुआ है, बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको ये क्वेश्चन मिलता है। Find the area region, area of the region in the first quadrant enclosed by the x axis and the line y equal to x and the circle this, ठीक है। सबसे पहले हमें क्या करना होगा, डायग्राम बनाना होगा प्यारा सा। ये सर्कल का हमने डायग्राम बना लिया, ठीक है। सर्कल मैं कुछ ज्यादा ही खतरनाक बनाता हूं यार हमेशा, ड्राइंग मेरी बचपन से ही बहुत अच्छी है, है ना। देखो ठीक, तो y equal to x ये हमारा आ गया, y equal to x ये हमारा आ गया, ठीक है। अब क्या करना है, हमें पूछा है कि ये वाला एरिया बताना है, फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात पूछी है। अगर आप इस लाइन को ध्यान से देखो, ये y equal to m x type की लाइन है, जहां पर m one है और m होता है tan theta, यानी कि थीटा जो है हमारा 45 डिग्री है, थीटा जो है हमारा वो 45 डिग्री है पक्का। अब हम क्या करेंगे, बहुत आराम से समझो इस चीज को। थीटा 45 डिग्री है, जो थीटा 45 डिग्री है हमारा, तो अगर आप देखोगे तो 45 डिग्री वाला एंगल है, ऑब्वियस है, ओरिजिन से पास हो रही है लाइन, तो 90 का हाफ है।
और सर्कल का कौन सा है? 360 बाई एट वा पार्ट है, क्योंकि फोर्थ पार्ट है, फोर्थ का आधा है तो हाफ़ है, एट पार्ट है। आप ऐसे भी चेक कर सकते हो, 45 है और सर्कल का 360 पूरा डिग्री पर एंगल पूरा होता है, into pi r square, pi r square यानी कि पाई आर स्क्वायर, तो कितना हो गया, पाई पाई है आर स्क्वायर। सर्कल की इक्वेशन होती है दिस, तो ये होता है आर स्क्वायर, सॉरी, तो ये हो गया हमारा 16, टू पाई आ गया, ठीक है ना। एक और देखते हैं इसी टाइप का सेम क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को ट्राई करो, ये बात मैं हमेशा आपसे बोलता हूँ क्योंकि जब तक आप ट्राई नहीं करोगे तब सीखने को नहीं मिलेगा। X equal to root three y line है, circle x square plus y square to four, same type की लाइन जा रही है थोड़ा, इस लाइन को मैं थोड़ा अच्छा करके लिख लेता हूँ स्टैंडर्ड फॉर्म में। थीटा हो जाएगा हमारा थर्टी डिग्री, थीटा हो गया थर्टी डिग्री, क्लियर है। तो ऑब्वियस है सर्कल का कौन सा पार्ट हुआ, आर स्क्वायर कितना है हमारा फोर है, तो आ गया four pi, pi by three आ गया, ठीक है। मैं फिर कहता हूं इस क्वेश्चन का आप सॉल्यूशन जरूर देखिएगा जब आपको पता चलेगा जो बुक्स में सॉल्यूशन होता है। फिर एक बात रिपीट कर दूं, ये बोर्ड का सॉल्यूशन नहीं है, आपको बोर्ड का एग्जाम दे रहे हैं, अपना आंसर मैच कर सकते हैं, क्योंकि यार हमारे पास कोई एक बहुत बड़ा सा क्वेश्चन आया और उसका आंसर हमें नहीं पता, हमने उसको सॉल्व करा, अब हमें ये श्योरिटी नहीं होती कि हमारा आंसर सही है या नहीं है, बट अगर हमें श्योरिटी हो जाए किसी तरह यार हमारा आंसर सही है, हमने इसको चेक कर लिया किसी शॉर्ट ट्रिक लगाकर, कोई कॉन्सेप्ट लगाकर, हमें याद है, तो हमारा कॉन्फिडेंस डबल हो जाता है एग्जाम में, जो अगले क्वेश्चन में रिफ्लेक्ट करता है कि हाँ यार एक क्वेश्चन मैंने जो हाईएस्ट मार्क्स का था, फोर मार्क्स का, फाइव मार्क्स का, सिक्स मार्क्स का सही कर दिया, अब अगला क्वेश्चन तो मैं कर दूंगा। तो आप रफ में ये आंसर चेक कर सकते हैं स्कूल में, और कंपटीशन एग्जाम में ऑब्वियस है इसी तरीके से आप कर सकते हैं। एक क्वेश्चन और है same, y equal to four x, x equal to four y है, इन दोनों कर्व के बीच का एरिया बताना है। तो दोनों पैराबोला है, ये हमारे पास एक पैराबोला है y square equal to four x, एक पैराबोला हमारे पास ये है, इसके बीच का एरिया ये वाला होगा, है ना। अब क्या करना है, ऑब्वियस है, करते क्या है, यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं, पहले इसका इंटरसेक्शन पॉइंट निकालते हैं, फिर इस वाले एरिया में से इस वाले एरिया को माइनस कर देते हैं। मैं आपको बहुत सुपर मेथड बता रहा हूं, जब भी आपके पास कोई भी parabola y equal to four x, x equal to four y, तो उसका इंटरसेक्शन पॉइंट फोर कोमा फोर होगा।
अगर यहाँ थ्री एक्स थ्री वाई होता तो इंटरसेक्शन पॉइंट थ्री कॉमा थ्री होता, टू एक्स टू वाई होता तो इंटरसेक्शन पॉइंट टू कॉमा टू होता। कहने का मतलब है के एक्स और के वाई होता तो इंटरसेक्शन पॉइंट के कॉमा के होता। अच्छा यहाँ टू और थ्री हो जाता तो, तो हमें सॉल्व करना पड़ता, तो हम ये नहीं कहते कि इंटरसेक्शन पॉइंट टू कॉमा थ्री होगा। Are you getting my point? दोनों सेम होने चाहिए तो इंटरसेक्शन पॉइंट सेम होता है। फोर कॉमा फोर इसका इंटरसेक्शन पॉइंट हो गया। अब फोर कॉमा फोर इंटरसेक्शन पॉइंट है, ये जीरो जीरो था तो सिमेट्री से ऑब्वियस है स्क्वायर बन गया, ये बन गया, बस काम खत्म हो गया। स्क्वायर का जो एरिया होता है वो होता है four into four, that is sixteen. तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये दो तीनों देखने से तो पता नहीं चलेगा, मैं आपको बताता हूं, ये तीनों का एरिया सेम होता है। तो सिक्सटीन एरिया आ गया, तो अब वैसे तीन पार्ट में डिवाइड करोगे तो आएगा सिक्सटीन बाई थ्री। इसका आंसर ऑब्वियस है इस वाले रीजन का ये सिक्सटीन बाई थ्री होगा। अगर ये पूछता है इसका भी सिक्सटीन बाई थ्री, और ये पूछता है तो इसका भी सिक्सटीन बाई थ्री। एक और प्यारा सा क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को ट्राई करो और इसका आंसर कमेंट में जरूर लिखो। देखते हैं कितने बच्चे ऐसे हैं जिसका आंसर कमेंट में सही आता है। हर कमेंट का मैं रिप्लाई जरूर करता हूं और आगे भी करूंगा बेटा, तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगे तो प्लीज लाइक जरूर करना, कमेंट तो करना ही आंसर आपको, और शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ जिससे और बच्चों को भी ये वीडियो पहुंच पाए। Wish you very all the best, thank you so much, bye bye.